तो हाई गाईस वेलकम तो निवे चैनल तो फेंस आज के वीडियो में हम बात करने वाले है रियल मी एक सेवन को आप कैसे ओनलाइन और ओफलाइन पर्चेस कर सकते हैं यहाँ पर जो है आपको पता ही होगा कैसे आपको जो है स्मार्टफोन को पर्चेस करना है simply आपको जो है कोई भी जो प्लैटफोर्म जहां पर फोन अवेलेबल है रियल मी एक सेवन रियल मी एक स्टोर पे साथी साथ आपके जो है फ्लिप कार्ट पे अवेलेबल है वो तो आप वहाँ से जा कि इसको पर्चेस कर सकते हो लेकिन आज के वीडियो माँ बात करेंगे कि आप कैसे ओफलाइन में पर्चेस कर सकते हो रियल मी एक सेवन को चलते हैं वीडियो की तरफ देखते है कैसे आपको जो है फोन मिलता है EMI पर cash पर तो चलते हैं वीडियो की तरफ वीडियो पसंद है तो like जब से कर दीजीगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी एस इंटेट से वीडियो के लिए चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ तो कैसे यहाँ पर जो है न सबसे पहले मैं आपको बताओ क्योंकि अभी फोन अवेलेबल नहीं है मार्केट में फर्स्सेल जो आएगे इसकी वहाएगी 12th of September को जो की आपको आपको आउनलाइन में देखने को मिलता है 12 September को इसकी सेल जाएगी तो आफ-लाइन में जब आप इस फोन को परचेस करने जाएंगे तो आपको प्रीबुक अ को मिलेगा जो नॉर्मली वहाँ पे स्टोर में विजिट करेंगे उनको मिलेगा अब बात आती है पेमेंट मोड की तो आपको अगर जाए फोन चाहिए कैश पर या एमाई पर सबसे पहले बात करते हैं कैश की तो कैश में आप जो है यहां पर डाउन पेमेंट अगर अगर आपको मिनिममम 2,000 का डाउन पेमेंट करना पड़ेगा अगर आप रियल मी X7 5G ले रहे हैं तो 2,000 जो है आप पहले पे कर देंगे तो फोन की प्राइसिंग अगर 19,999 है बेस वेलेंट की तो आपको जब फोन आपको मिलेगा तब आपको 18,000 पे करने पड़ेंगे फोन की तो वो चीज आपको दियान से देखनी है कि अगर आपको फोन के स्पैक सही लग रहे हैं तो आप डारेक्ट ली जाके प्री बुक करवाद जीजे इस्टोर पे और आपको फोन जो है 12 से 13 तरीक के बीच पे मिल जाएगा अब बात आती है जो फोन लेना चाते हैं EMI पे तो EMI पे अगर आप फोन लेना चाते हैं तो अभी के लिए प्री बुकिंग आपको करनी पड़ेगी और जब फोन आएगा उसके बाद आपको 40% जो है डाउन पेमेंट करना पड़ेगा जो की फोन का जो प्राइस होगा उसके 40% जब आप फोन को मिलेगा आपको तब आपको देना पड़ेगा और आपको बागी जो है EMI transaction हो जाएगी अब बात आती है मेरे पास कुछ भी अभी नहीं है और मैं अभी जो है उसको EMI पे देना चाता हूँ फोन तो आपके पास जरूर से credit card होना चाहिए आप credit card से भी EMI बनवा सकते हैं HDFC हो ICIC हो आपके पास credit card होना च कि वहाँ पे EMI transaction है कि नहीं बजाज Finserv जो है आपको देखने हो मिलता है तो उससे अगर वो करते हैं तो आप उससे भी करवा सकते हैं चाहे तो home credit से भी करते हैं तो वो आपके डिपेंड करता है आपकी एरिया पे डिपेंड करता है कि आपके जो एरिया में जो रियल्मी स 7 series को purchase कर सकते हो offline store से first जो payment mode मैंने बताया वो है cash अगर आप cash से करना चाहते है तो अभी आपको 20% जो है देना पड़ेगा मतलब 2000 रुपीज जो है पे करने पड़ेंगे साथी साथ अगर आपको जो है EMI पे चाहिए तो आपके पास 3-4 तरीके है पहला है जो आप अपने card स discount बना सकते हैं आपको card से EMI बन जाएगी second जो है वो है आपके normal जो EMI जो पजाज finance या home credit से तो वो चीज आप वहां से करवा सकते हो जो कि आपको normally देखने को मिल जाते हैं तो बस यही जो options है वो मैंने आपको बता दिया अगर आपको Realme X7 series purchase करना है आप अपने nearby Realme store पे ज झाल